नमस्कार साथियों, मैं फिर से doctor Hemendra Agrawal, sports injury specialist, orthopaedic surgeon, Narayana hospital Jaipur से। लास्ट वीडियोस में हमने बात करी ACL कैसे टूटता है, उसकी क्या एनाटमी होती है, टूट गया तो क्या करना है। करने के बाद फाइनली हम इस इस निष्कर्षण पे निकले कि जब भी ACL अगर पूरा टॉर्न हो गया है, पूरा टूट गया है, तो उसका रिकंस्ट्रक्शन करना है। कैसे करना है, क्या क्या ऑप्शंस हैं, कैसे हम ठीक करेंगे, उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करते हैं। देखो, ACL RECONSTRUCTION, जैसा हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि ACL RECONSTRUCTION हम उस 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 लिगामेंट को नया बनाते हैं। कैसे बनाया जाता है? मेनली Arthroscopy की तकनीक से, जिसमें दूरबीन से किया जाता है और बहुत मिनिमम इन्वेजिव, बहुत छोटे छोटे छिद्रों से उस सर्जरी को परफॉर्म किया जाता है लेटेस्ट टेक्निक से, तो उसको हम ठीक करते हैं। अब उसमें कैसे किया जाता है? मेनली ACL लिगामेंट जो फीमर ऊपर की जो हड्डी है उससे और टीबिया से नीचे तक ऑब्लिकली आता है, तो उसको नया बनाने के लिए कुछ कुछ मसल टेंडन्स का हम यूज करते हैं। जैसा आप लोगों ने अदर लोगों के वीडियोस में, अदर गूगल पे पढ़ा भी होगा, अदर जगह आपने इसके बारे में सुना भी होगा। मेनली थ्री फोर ऑप्शंस हैं जिन जिन टिश्यूज़ को हम यूज़ करते हैं इस लिगामेंट को नेचुरली नया बनाने के लिए। सबसे कॉमन है हैमस्ट्रिंग मसल। हैमस्ट्रिंग मसल जो जो घुटने के पीछे वाली मसल्स हैं, जो जो पेल्विस से आती हैं और घुटने पे जुड़ती हैं, जिसमें most commonly hamstring muscle use की जाती है, सेमी टेंडिनोसिस एंड ग्रेसियालिस, दो मसल होती हैं जिसको मेनली यूज़ किया जाता है इस लिगामेंट के रिकंस्ट्रक्शन में। मेनली वो घुटने की पीछे वाली सतह पे अगर आप घुटना मुड़ा हुआ है और फील करेंगे तो एक टाइट बैंड फील होगा, उन मसल्स को यूज़ किया जाता है इसके रिकंस्ट्रक्शन में। अदर ऑप्शंस क्या है? अदर ऑप्शन होता है एक एंकल के के बाहरी हिस्से पे, एडी के बाहरी हिस्से पे पेरोनियस लॉन्गस का टेंडन लेते हैं। पेरोनियस लॉन्गस का टेंडन भी इक्वली थिक होता है, बहुत अच्छा ग्राफ्ट होता है, उसको भी नेचुरली यूज़ किया जाता है। थर्ड ऑप्शन क्या है? थर्ड ऑप्शन होता है क्वाड्रिसेप्स मसल, जो जांघ की मसल है, उसका पार्ट लिया जाता है। फोर्थ ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन है काफ मसल्स का टेंडो एक्लिस। टेंडो एक्लिस मीन्स जो पीछे टांग के पीछे वाली मसल्स हैं, काफ मसल्स, उसकी एक स्ट्रिप को यूज़ करते हैं, जिस जो टेंडन होता है वो टेंडो एक्लिस कहलाता है, जो एड़ी तक जुड़ता है, अगर आप पीछे फील करेंगे उसके एक पार्ट को लिया जाता है। ये मेनली चार चार मसल्स हैं, टेंडन्स हैं जो हम यूज़ करते हैं। एक सबसे स्ट्रॉन्ग लिगामेंट है जो जो कॉमनली भी यूज़ होता है, आजकल हम कम करते हैं। एक होता है बोन पटेलर बोन, जो आगे वाला घुटने के आगे आगे की सतह पे जो जो टेंडन है उसे पटेलर टेंडन कहते हैं। मीन्स क्वाड्रिसेप्स मसल आई, उसके आगे एक हड्डी है उसे पटेला कहा, उसके आगे का ये टाइट टिश्यू पटेलर टेंडन जो नीचे की हड्डी पे जुड़ता है। ये बॉडी का one of the strong tendon है, इसको भी यूज़ किया जाता है, जिसके बारे में बताऊंगा इसको कब करते हैं, क्या करना है, कैसे करना है। तो ये mainly five five most commonly used muscle tendons हैं जो यूज़ किए जाते हैं। अब सबके अपने लिमिटेशंस हैं, सबके अपने फ़ायदे हैं, आपको क्या प्रेफर करना चाहिए।
लोग बाकी ये जानना चाहते हैं कि सर मेरे को क्या, कौन सा टेंडन यूज़ करवाना चाहिए, इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। हैमस्ट्रिंग मसल, हैमस्ट्रिंग मसल का ये पार्ट सेमीटेंडिनोसिस एंड ग्रेसिलिस सबसे कॉमनली यूज़ होता है। वर्ल्ड वाइड मैक्सिमम सर्जन्स इस लिगामेंट को यूज़ करते हैं बिकॉज ये नी के पास होता है। तो, तो उसी, उसी इंसीजन से उसी टेंडन को यूज़ किया जा सकता है और उसी, उसी इंसीजन से, उसी चीरे से लिगामेंट, ACL लिगामेंट को पास करके टीबिया वाली जो टनल बनाते हैं हम उसमें फिक्स कर दिया जाता है। तो ये मोस्ट कॉमन है। छोटी सी लिमिटेशन है कि जब भी हम इस एरिए पे इंसीजन लगाते हैं घुटने की अंदरी सतह पे, लगभग इसमें दो सेंटीमीटर का चीरा लगता है, बट इनवेरिएबली इस जगह एक नस जाती है जो बॉडी के इस हिस्से को सप्लाई करती है, नर्व। कई बार वो, वो ट्रैक्शन इंजरी से इंजर होती है और इस टांग के अंदरी सतह पे सुनपन दे देती है। तकलीफ उससे कुछ नहीं होती, पर पेशेंट्स एप्रीहेंसिव हो जाते हैं कि सर ये मेरे को सुनपन हो गया है, कब जाएगा। नाइन्टी परसेंट पीपल्स में छः से नौ महीने में रिकवरी भी कर जाता है, कई लोगों में रह जाता है। तो, तो ये छोटी सी लिमिटेशन है। बाकी हैमस्ट्रिंग मसल एक स्ट्रॉन्ग टेंडन होता है, दोनों मसल को क्वाड्रिपल करके मतलब फोर फोल्ड करके यूज़ किया जाता है। अदर टेंडन है एंकल के पास जो पेरोनियस लॉन्गस बोला मैंने, पेरोनियस लॉन्गस वाला जो टेंडन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग टेंडन होता है जो एडी की भारी सतह से लिया जाता है। उसमें भी वो, वो कॉस्मेटिकली बहुत अच्छा रहता है क्योंकि आपको एक स्कार जो आएगा वो जस्ट एडी के बाहर और पीछे वाले टखने के पास में आएगा, जो यूजुअली दो सेंटीमीटर होता है। वहाँ पे कोई आपको कॉस्मेटिकली आपको अजीब नहीं लगता है, कोई पता नहीं लगता कि इस जगह कोई चीरा भी है नहीं। उसका सिंगल स्ट्रेंथ ही अच्छा थिकन होता है, लगभग आठ एम एम का ग्राफ्ट आराम से बन जाता है। तो वो और उस, उसको जब उसको यूज़ करते हैं तो जो टीबिया में हम इंसिजन लगाएंगे इस टीबिया टनल को स्क्रू कसने के लिए वो बहुत छोटा लगाना पड़ता है। तो मेनली नी पे बहुत छोटे छोटे पाँच से दस एम एम के तीन ही चीरे लगे, तो ये उसके फ़ायदे हैं। थोड़ा सा नुकसान क्या है कि जब भी एंकल पे से हम उसको हार्वेस्ट करते हैं तो कई लोग एंकल पेन की समस्या करते हैं कि जब भी हम चल फिर रहे हैं तो एडी में दर्द हो रहा है, पर वो धीरे धीरे मिट जाता है, कोई उससे परेशानी नहीं होती, ना ही इनस्टेबिलिटी होती है। थर्ड लिगामेंट, थर्ड और फोर्थ मीन्स क्वाड्रिसेप्स और टेंडो एकिलीस, ये हम रिजर्व रखते हैं जब भी ACL की रिवीजन सर्जरी करनी है या ACL पहले हुआ है वो टूट गया है या वो ख़राब हो गया है इन अदर रीजंस, तब हम उसे यूज़ करना चाहेंगे बिकॉज ये दो इजीली हार्वेस्टेड हैं, छोटे तक चीरे से निकाले जा सकते हैं, तकलीफ़ नहीं देते हैं। तो टेंडो एकिलीस जो, जो काफ मसल्स के पीछे वाला हिस्सा है, इसमें थोड़ा चीरा बड़ा लगता है उस टेंडन को हार्वेस्ट करने के लिए, और स्ट्रॉन्ग अच्छा होता है, पर आपको इसमें परेशानी यही रहती है कि वो पेन काफ़ी दिन तक रहता है। Same with the quadriceps muscle की जो जांघ की है उसमें एक स्ट्रिप ली जाती है, एक थिक स्ट्रिप हम यूज़ करते हैं सो दैट उसको फोल्ड करके हम सात आठ एम एम का ग्राफ्ट बना लें, पर उसके साथ भी यही लिमिटेशन है कि उसका थोड़ा पेन करता है।
सबसे last and important bone patellar bone. बहुत लोग ये जानना चाहते हैं सर कब करते हैं, क्या करते हैं, क्या है ये bone patellar bone. Bone patellar bone means patella वाली हड्डी और टीबिया वाली हड्डी, इसका एक छोटा छोटा स्ट्रिप टुकड़ा को कंटिन्यू रखते हुए पटेलर टेंडन का मिडल थर्ड लिया जाता है। ये ये नेचुरली आपने एक टेंडन लिया जो बोन के साथ अटैच है और उसी को फिक्स कर दिया ACL बनाने के लिए। तो इसकी हीलिंग अच्छी होती है, स्ट्रेंथ बहुत हाई होती है। तो जो स्पोर्ट्स एग्रेसिव स्पोर्ट्स खेलते हैं लाइक कबड्डी, लाइक फुटबॉल, जिसमें कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स है, एक दूसरे भिड़ना है, उन प्लेयर्स में बोन पटेलर बोन सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिगामेंट है। दिस इज सो, इसीलिए हम उसको ऐसे स्पोर्ट्स प्लेयर के लिए रिजर्व रखते हैं जो हाई डिमांड है, जिनको स्पोर्ट्स में हाई एनर्जी से खेलना है। बट बस क्योंकि इसके साथ ये लिमिटेशन है, जब भी इसको हार्वेस्ट करते हैं तो चीरा बड़ा लगता है, इस टेंडन को निकालने के लिए लगभग चार से पाँच सेंटीमीटर का चीरा लगता है। दूसरा, इसके साथ कई बार लोगों को नी पेन रहता है, तो ये ये लिमिटेशन के कारण हम इसको फ्रिक्वेंटली यूज़ नहीं करते, बट ये कई प्लेयर्स के लिए बेस्ट लिगामेंट रहता है। तो इस वीडियो हमने ये जाना कि क्या क्या लिगामेंट ऑप्शन हैं ACL को ठीक करने के लिए, रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए। आगे की वीडियो में जानेंगे कि अब ACL को कैसे बनाना है, क्या करना है, सर इसमें सर्जरी में क्या करेंगे, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।